बवासिर के लिए खाने वाला कपूर होता है ना एक तो होता है यह जलाने वाला कपूर यह तो अच्छा नहीं होता है यह खाने के काम का नहीं होता है जलाने वाला कपूर या उसको बोलते हैं भीमसेनी कपूर देसी कपूर एक चने के बराबर केले में डालके केले में उसको थोड़ा सा केला काटा एक तरफ से तो उसमें जगए बनाके और उसके अंदर डालके निगल गए ज्योंकि ऐसे कपूर खाओ तो दाथ को नुकसान करता है ये मात्र तीन दिन खाली पेट देना है ये हमारे गुरुजी दिया करते थे ये बात होगी तीस साल पहले की फिर हमने भी बहुत लोगों को प्रियुक करवा है ज़्यादा कपूर नहीं देना चाहिए बस चने के बराबर ये बहुत अच्छा है एक पत्ता होता है नाग दोन नाग दोन का पत्ता अक्सर लोग अपने घरों में गमलों में लगा के रखते है बहुत हरा हरा होता है किसी भी तरह की बलीडिंग हो रही हो नाग दोन कि तीन से पांच पत्ते चबालो और उपर से पानी पीलो मैंने अपने हाथों से सेंकुड़ों लोगों को दिया है तीन दिन के अंदर बलीडिंग बंद हो जाती है और बवासी ठीक हो जाती है और जिनको माताओं बहनों को वाइट डिस्टार्ज या महवारी में ज़्यादा खोन आता है वो भी बंद हो जाता है अब यह छोटी सी बात है बलीडिंग के लिए और बवाशीर के लिए भी नारियल का जो उपर का छिलका होता है जिसमें नारियल की जो जटा होती है नारियल की दाढ़ी उसको फूक लेते हैं राख बना लेते हैं उसकी राख नारियल की जटा यह तो पूरी हिंदुस्तान में नारियल तो पूजा पाट में सब जगे चड़ता है तो सारी हिंदुस्तान में नारियल मिलता है यह सूखा वाला उसके उपर का जो ब्राउन का लर्का होता है उसकी डाड़ी की राख बनाके दो ग्राम राख छांच में डालके पिला देने से कैसी भवासिर हो और किसी भी प्रकार की ब्लेडिंग हो रही हो तुरंट बंद हो जाती है एक बहुत अच्छी चीज बता रहा हूँ माताओं बहनों के लिए भी आप ये चीज बताना किसी को कोई समस्य हो तो ये छोटी छोटी बाते है और आजमाना इनको ये हजारों लोगों पर प्रियोग की वी बाते हैं एक ओशदी है नाग केशर नाग केशर ये केशर नहीं होती है नाग केशर, केशर जैसा कलर होता है इसका और ऐसे ही छोटे-छोटे दाने टाइप होती है फूल जैसा होता है नाग केशर इसका पाउडर कर लो और ये पाउडर चाच के साथ दे दो या ठंडे दूद से सुबह चाच से, शाम को ठंडे दूद से माताओं बेहनों को कितने ही ज़्यादा वाइट डिस्टार्ज की प्रोब्लम हो या ब्लीडिंग हो रही हो या बवासीर हो एक दम अच्छा करती है विदिन थ्री डेज इसका रिजल्ट आ जाता है नाकेशा अध्वद